भार्तिय कमेरा बर्ग पार्टी ने शुरू किया सदस्यता अभियान पार्टी ने टू लाक सदस्य बनाने का लक्ष किया ते राष्ट्रिय अध्यक्ष ने रिवारी से सदस्यता अभियान की शुरू आत विवारी में पार्टी का दावुकारियों ने प्रेस कॉन्फरांस कर पार्टी का बिजन और एजेंडा रखा। विवारी में भार्तिय कमेरा गर्व पार्टी ने एक रेस्तरा में प्रेस कॉन्फरांस कर अपने सदस्यता अभियान की शुरुआत की। पार्टी के राष्ट्रियस सहोजक डॉक्टर महेश कुमार ने प्रेस को संबोधित करते हुए कहा कि इस वर्ष में पार्टी ने प्रदेश में दो लाग सबस्र बनाने का लक्ष रखा है। पार्टी की ओर से रविवार को एक निजी होटल में प्रेस कॉन्फरंस कर पार्टी का बिजन और एजेंडा मीडिया के समक्ष रखा गया। इस मौके पर उनके साथ प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम जांगरा, महिला विंग की प्रदेश अध्यक्ष नीलम सरोह, प्रदेश उपाध्यक्षानन प्रकाश जांगरा, प्रदेश सचिब नीरच कुमार के साथ साथ पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकरता मौजूद र इसलिए नई पार्टी का गठन किया गया है। प्रदेश के अलग अलग जिलों में बैठक कर पार्टी संगठन की कार्यकारिमी का गठन किया जाएगा। आगामी जो साल 2022 का रहेगा उसमें भार्टी कमेरा वर्ग पार्टी के प्रदेश के अद्धर्श प्रित्न जांगा जी वारी महिलाविन की प्रदेश अद्धर्श निलम् उपाध्यक समारे सचिव, नीरत जी, अधर्ग प्रकार जांगा जी और तमाम जो भार्ती कमेरा वर्ग पार्टी के टीम है। वो इस बात से बिल्कुल आशुस्त है कि आने वारे समय में भार्टी कमेरा वर्ग पार्टी एक मजबूत विकल्प के तौर पर अपनी जने लेगी। उसका कारण ये है कि जितनी वी राज़तिक दल आज खरियाना प्रदेश में हैं, वो जनता का भरोसा पूरी तरह से खो चुके। अगर वर्तमान में जो गटबंदन की सरकार ये खरियाना प्रदेश में चल रही है, तो उन्होंने जो वायदे सरकार में आने से पहले किये थे चाए तो वो रोजगार का विशय हो, चाए वो महिलाओं को सुरक्षा का विशय हो, चाए वो गरीब मजदूर को मजबूत करन और अभी पिछले नेड़ साल से, एक साल से, जो किसान आदो में चला, वो आप पत्रकार साथियों ने, उसके लिए भी मैं आप लोगों का धन्यवाद करना चाहूंगा, कि आप लोगों की वज़े से वो आज गरीब मजदूर किसान की जीत हुई है, जो ना जुटने वाल एक मजबूत प्रणान मंतरी की जो एक इमेज जिसकी इस देश के अंदर बनाई गई, तो वो जुटा, तीनों किर्शी कानूर वापीस हुए, आज किसानों का धर्मा भी खतम हुआ है, तो उसके अंदर जो आप लोगों ने पत्रकार साथियों ने भी जो एंप भूमिका दिभाई, उन आंदोलन कारियों जो इस देश को मजबूत करने के लिए जो आंदोलन चला इस देश की राजधानी के अंदर, उस बात को आपने बड़े मजबूतिश उठाने का काम किया, तो उसके अंदर तो एक साल से जज़पा-भाजपा के जो नेता उनका गाउं में अधर कुछना भी दूपर हो रहा था, और आज भी विशय खतम नहीं हुआ है, क्योंकि किसान आंदोलन, भले ही इनोंने किसान जो बिल थे, किसान गिरोधी बिलते वो वापिस ले लिए हैं, लेकिन और बहुत सारी चीज़े हैं, आज नोजवान रोजगार को बटक रहा ह नीजी करण, राश्री करण का नीजी करण करने का काम किया है, हर एक पखलिक डिपार्टमेंट, आज मेरे खाल में वीशों के अंदर भारत एक पहला भेश होगा, जहां पर ना तो भारत का अपना कोई बैंक होगा, ना कोई संचार व्यवस्ता इनकी अपनी होगी भारत की ना शिक्षा अपनी होगी, ना चिकित्षा अपनी होगी, तो कोई भी कोई भी ऐसा सेक्टर इनका नहीं होगा, जो इनका ये कहें के सरकार का सेक्टर है, सब उदोख पत्यों के हाथ में देने का सांथ है, और दोगी सारी जीज़े उदोख पत्यों के हाथ में चली तो यहां का नोजवान एक गरीब मजदूर का बेटा एक गरीब मजदूर विशेशकर दलित पिछड़ा और सर्वसमाज के अदर जो गरीब है जो उस आरेक्षण के मादम से अपनी जगें पाते थे उस सरकारी विभागों के अंदर नोक्रियां पाते थे कि उनको तो पूरीतरा खतम करने का काम क्या है आरेक्षण को एक दूसरे दर्वाजेशे खतम करने का काम क्या है बीजेपी के नेता जो आए दिन ब्यानगाजी करते रहते हैं कि आरेक्षण को अगर हम सवधानिक तोर से नहीं तो आए सवधानिक तोर से आप खतम करेंगे त तो उसकी तरफ ये सरकार बढ़ लग रही है। आए दिन महिलाओं के साथ, बहन बेट्व के साथ में बलादकार हो रहे हैं। आए दिन मर्डर हो रहे हैं। अभी रहत्तक के अंदर जो महन विधान सबाद के अंदर मातों बहनी गाओं के। रोज आप आप लोगों के अखबारों के अंदर हेड लाइन है वहाँ पर एक गरीब के बेटे को चोरी के इंजाम के अंदर पीट-पीट करके मार दिया जाता है फिर वहाँ पर सामाजिक बहिसकार के बाते निकल कर गया थे छात्र गाउं के अंदर सामाजिक पई तो इसलिए चाहिए वो रोजगार का विश्य हो चाहिए वो कानून विवस्ता की बात हो चाहिए वो मजदूर और किसान को कमजोर करने की बात हो चाहे वो देश के अंदर लीजी करन करके उसकी अर्थ विवस्ता को कमजोर करके इस देश को विकास सील देशों की विए लिश से बाहर करने की बात हो तो पूरुन तह ये सरकार इस डेश में और प्रदेश के अंदर फिर, कोंग्रेस जिसको यहां की जनता ने दस साल पहले उखार फेंच दिया था उनके नेताओं के आपसी कलहे के कारण तो पता नहीं कितने मुख्य मंत्री उस कहता है तो आपसी कलहे के कारण वो अपना जनादार नहीं बढ़ा पा रही है आयनल्डी जजबा वो अपने अस्तितों की लड़ाई लड़ रही है तो इसलिए भारती कमेरा वर्क पार्टी के नेता इस बात से अस्वस्त है कि वो इन तमाम विश्वों को लेकर जनता के बीच में जाएंगे जनता का भरोसा जितने का काम करेंगे तो उनका खोया हुआ भरोसा है वो भारती कमेरा वर्क पार्टी जीतने का काम करेंगे और भारती कमेरा वर्क पार्टी तमाम उन धोकों को उनके सामने जनता के सामने रहने का काम करेंगे और समान सिक्षा, समान इलाज, हर घर रोजगार, और कानुन रवस्ता और सुरक्षा के मुद्धे के उपर लोगों के बीच में जाएगी तो इसलिए भार्थी कमेरावर्ग पार्टी ने आज जो अपना सदेश ताग्यान यहारेवाडी से शुरू किया है उसको पूरे प्रदेश के अंदर प्रदेश की टीम ले करके जाएगी और दो लाग सक्रिय सदश्य बना करके अपनी जमीर को मजबूत करेगी और आने वाले समय के अंदर मजबूती से चुनाव लड़के इस प्रदेश के अंदर सरकार बनाने की काम करेगी ये तमाम जो विशे थे उन पे आज आज आप लोगों को बुलाया था और मिसेस कर जो आज पिशडा वर्ग है इस सरकार के अंदर अलग-अलग आदमी के लिए अलग-अलग पैमाना था किसी की तो गरीब ही 5,5,5 काश से ßजाइड और मिसें, जो कोय ही आठ लाक में गरीब है, कोई 6,5 लाक में अब तो इनका एक पैमाना नहीं, करने का काम कर रही है तो इन तमाम विश्वों को लेकर के बारती कमेरा पर पार्टी जाएगी और लोग निश्चिन तोर से विश्वास करेंगे भरोसा करेंगे क्योंकि जितने भी दल आज तक जिनकी सरकारे बढ़े उन्होंने तो वादे की वादे की पूरे नहीं की लेकिन